आज हम लोग पढ़ेंगे Class 12 English Poetry के अंतरगत फ्लेमिंगो बुक से A Thing of Beauty यह आपका चेप्टर 4 है जॉन कीट्स की यह बहुत ही बहतरीन पोयम है और यह पोयम ली गई है एंडिमियन आप Poetic Romance से यह Greek Legend पर बेश्ट पोयम है जिसमें एक एंडिमियन नाम का एक सेफर्ड होता है यानि गडरिया होता है जो एक कभी भी है जो Mount Latmos में रहता है और इसको एक द्रश आता है यानि स्वप्न आता है सिंथिया का सिंथिया जो है The Moon Goddess है यानि चंद्रमा की देवी है तो यह से बहुत जादा मोहत हो जाता है तो इसको एक खोजने निकलता है और भटकता है जंगलों में और समुद्र के अंदर भी यानि समुद्र में भी खोजता है और जंगलों में भी खोजता है तो बहुत ही अच्छी पोयम है, वीडियो को लाज तक देखेगा पोयेट कहते हैं, A thing of beauty is a joy forever कि एक कोई भी सुन्दर वस्तु, A thing of beauty is a joy forever कि कोई भी सुन्दर वस्तु हमेशा के लिए आनन्द की वस्तु होती यानि हमेशा वो आनन्द प्रदान करती है, forever A joy forever, यानि हमेशा आनन्द देती है, It's a loveliness increases और इसका जो प्यारापन है, इसकी जो सुन्दरता है, वो हमेशा बढ़ती है, घटी कभी ने It will never pass into nothingness, और ये कभी भी pass into माने होता परिवर्तित होना ये कभी भी nothingness, यानि तुछिता या शून्य, ये कभी भी इसकी सुन्दरता घटती नहीं, कभी भी ये तुछ नहीं होती यानि तुछिता में परिवर्तित कभी नहीं होती, हमेशा इसकी loveliness, इसका प्यारापन बढ़ता ही रहता है बट विल कीप, इट विल नेवर पास into nothingness, बट विल कीप, लेकिन ये हमेशा रखती है, यानि प्रदान करती है, क्या? अब वोर क्वाइट फॉर अस, एक सांथ कुंज, वोर का मतलब होता है कुंज, यानि सांथ इस्थान, ये हमेशा सांथ इस्थान हमें प्राप्त कराती रहीगी, यानि हमें उपलब्द कराती रहती है, हमेशा ये हमें प्राप्त कराएगी, यानि कोई भी सुन्दर में परिवर्तिद नहीं होगी, बलकि हमें हमेशा क्या करेगी ? हमेशा हमें ये बोहर प्रदान करेगी, सांतिस्थान प्रदान करेगी, and a sleep, और हमें एक स्लीप प्रदान करेगी, full of sweet dreams, जो मदूर शौपनों से भरी हो, वो नींद प्रदान करेगी, and health, स्वास्थ प्रदान करेगी and quite breathing और एक शान्त breathing यानि ये सब चीजें हमें एक सुन्दर वस्तु दे सकती है यानि सीधी सी बात है कोई भी चीज है जो सुन्दर है तो आनन तो देगी ही देगी और हमारे लिए तुसकी सुन्दरता हमें सब बढ़ती रहेगी और यानि कोई भी सुन्दर चीजे हैं कोई भी सुन्दर वस्तु है वो कभी तुच्छता ग्रहन नहीं करती वो स्रेश्ठी बनी रहती है अब आगे कभी क्या कहते हैं therefore इसलिए on every morrow इसलिए प्रतेक आने वाले कल के लिए therefore इसलिए on every morrow प्रतेक आने वाले कल के लिए और बी रेथिंग रेथिंग माने होता है बुनना यह बनाना गूतना माला गूतना और भी रेथिंग अ क्फलावरी बेंड कि हम एक फूलों का बेंड बना रहे हैं पृतिक आने वाले कल के लिए किसी सुन्धरता से प्रभावित होकर हम पृतिक आने वाले कल के लिए एक रह हुआ हम रहीं कर रह हैं। वियादों से बनी हुई है, माने हमारे लिए हम प्रतेक दिन अपने आनंद, यानि प्रतेक आने वाले कल में हम यही सोचते हैं कि हमारा आने वाला समय अच्छा हो, आनंद मैं हो, तो हम नए-नए सपने बूलते हैं उसी टाइप से, यह वही बात की गई हैं, आगे देखें, आने स्वभाव या गोण, की स्वभाव या आच्रण, की निराशा के बाब जूद भी और स्रेष्ट गोणों या स्रेष्ट आच्रणों की अमान भी कमी के बाब जूद भी, आगे बढ़ाना, आगे ले जाना, यस, हाँ, अब कभी यहां कहते हैं कि हम भले कितनी परिसानियों से गिरे हों, लेकिन फिर भी हम आने वाले कल में ऐसा करने कोसिस करते हैं, यदि हमारे मार्ग में कटनाईयां भी हों, या हमारे दिन उदासी से भरे हों, unhealthy हो और हमारा मार्ग भी अंधेरे से भरा हुआ हो तो भी हम अपने मार्ग को खोशते रहें search करते रहें करते रहते हैं या शर्प करना जारी रखते हैं in spite of all, in सब के बाबजूर भी some shape of beauty moves away the pale from our dark spirits our dark spirit, dark माने होता अंदकार माय, spirits माने होता आत्माय कि अब कुछ some shape of beauty, यानि कोई shape of beauty, कोई सुन्दरता की वस्तू अब सेप माने आकार, यानि कुछ सुन्दर आकार की कोई वस्तू moves away, हटा देती है the pale, pale माने पर्दा from our dark spirits कि हमारी अंदकार में आत्मायों में जो पर्दा पड़ा होता है, जो वहम होता है उस बहम को ये हटा देती है, यानि कोई भी सुन्दर बस्तू, such the sun, जिस प्रिकार the sun, जैसे शूरे, अंदकार को गायब कर देता है, the moon, चंद्रमा जैसे गायब कर देता है अंदकार को बैसे ही, trees, such the sun, जैसे कि शूरे, the moon, such the sun, the moon, the old trees पुराने पेड़, and young, पुराने पेड़ और नए पेड़, sprouting उत्पन कर रहे हैं a sadie boon, sadie boon माने, छायदार बर्दान, किसके लिए, for simplicity, कि ये चीजें कि जो सुन्दर वस्तू होती है कोई भी सुन्दर आकार की वस्तू, हमारी आत्मा उसे, अंदकार का जो पर्दा होते हैं, वो हटा देती है जिस प्रकार, शूरे चंदमा, पुराने पेड़, नए पेड़, साधान सी भीड़ के लिए भी एक छायादार बर्दान, यानि सैडी boon, प्रदान कर रहे हैं यानि ये साब चीजें, एक भीड़ों के लिए भी आसरे पर्दान करते हैं, चाया पर्दान करते हैं, ये सुन्दर ताकी वस्तू का एक कमाल है, या एक बर्दान होता है यानि कोई भी शुंदर बस्तु है आनंद के साथ साथ हमें बहुत कुछ प्रदान करती है तो वही बात यहां कही जा रही है अब आगे कभी कहता है इन सच आर डैफोडिल्स और ऐसे ही डैफोडिल्स होते हैं माने नर्गेस डैफोडिल्स बोलते हैं नर्गेस एक प्रकार का कुमध होता है तो ऐसे ही नर्गेस भी होते हैं विद ग्रीन वर्ड दे लिविन यानि नर्गेस जो हरे भरे संसार में रहते हैं विद्धा ग्रीन वर्ड दे लिविन यानि उस हरे भरे संसार के साथ रहते हैं एंड क्लियर रिल्स और क्लियर रिल्स स्वच सरीताएं रिल् के नदियां सर्थाइं बगेरा, that for themselves a cooling covert make, कि ये for themselves उनके लिए a cooling covert एक थंड़ा आस्रे, एक थंड़क से भरा आस्रे कोबर्ट बनाते हैं, गेंस दा होट सीजन, यानि इनही जानवरों के लिए, डैफोडिल्स भी अब यह संसार जो है डैफोडिल्स से भराया, यहाँ डैफोडिल्स कर वैसे तो नर्गे से, लेकिन आप चाहें तो सारे सुन्दर फूलों से भी ले सकते हैं, और क्लियर रिल्स और जो जरने बगेरा हैं, जो छोट छोटी सर्ताएं बगेरा हैं, यह सब एक आसरे प्रदान करती हैं, इन सब जानवरों को, अगेंस दा होट सीजन की गर्मी के तपते मौशम के भरूट, आगे देखें, दा मिट फॉरेस्ट ब्रेक, मिट फॉरेस्ट ब्रेक, ब्रेक माने जाड़ी, अब मध् बीच जंगल की जो जाड़ियां हैं, मिट फॉरेस्ट ब्रेक है, जो बीच जंगल में जाड़ी होती है, जो रिच वित भरी होती है, आ इस प्रिंकलिंग, इस प्रिंकलिंग माने छित्राओ या फैलाओ, और फियर मस्क रोज, फियर माने सुन्दर मस्क रोज, माने कस्तू क्वा के ओंगली जीछ जफोती है हैं जर्च कस्तूरी गुलाब के फूल खेले होते हैं और फेलाव में होते हैं या aven होने का मतलब है संब्हट्ध्य से भर होते हैं यानि पूरnt रूप से पूरी जाली में लदे होते ही तो वे भी एक टाइप से सुंदर्ता की वस्तु हैं वो हमें आननधी प्रदान करते हैं आगे देखें एन सच टू और ऐसे ही इस दा ग्रेंडियर ऑफ दूम्स ग्रेंडियर माने बैभाव और ऐसे ही बैभाव ऑफ दूम्स दूम्स माने होता प्रले का दिन ऐसी प्रले के दिनों का बैभाव भी हैब इमेजिन्द हमने कल्पना की फॉर्दा माइटी डेड माइटी डेड माने सक्ति साली मृत अब जो हमारे पराक्रमी सक्ति साली जो मृत पूर्वज हो गए उनके लिए हमने भी ऐसे ही ग्रेंडियर माने बैभाव की कल्पना की है अंधकार के दूनों में डूम्स के दूनों में यानि प्रले के दूनों में हमने भी सोचा है कि जो हमारे पूर्वज मर के चले गए उनको भी बैभाव की प्राप्ति होगी All lovely tales that we have heard वो सारी प्यारी कहानियां जो हमने सुनी हैं या पढ़ी हैं अब यहां ये कहानियों का शुनने पढ़ने की बात क्यों और ने कियाً इसलिए कि जरूरी नहीं कोई चीज जिसको हम देख़ें उजसे ही आनन्द प्राप्त हो आन다면 तो हमें कहानियों से ही प्राप्त हो सकता है, उनको सुनने या पढ़ने से भी An endless fountain of immortal drink An endless fountain, एक अनंत फबारा की जो का भी खत्म नहीं होता Of immortal drink, immortal माने अमर Drink माने पे, यानि अमरित एक अमर पे, यानि अमरित एक अमरित का अमर अनंत फबारा, endless fountain Pouring unto us from heaven's brink, brink माने किनारा की heaven's brink, यानि स्वर के किनारे से लगातार गिर रहा है हमारे उपर क्या गिर रहा है? एक immortal drink, यानि अमर पे का एक फबारा निरंतर हमारे उपर गिर रहा है यानि वो हमें निरंतर अपने में दुबो रहा है An endless fountain of immortal drink Pouring unto us, unto माने उपर, us from the heaven's dream की अमर पे का, यानि अमरेत का एक अनन्त फबारा स्वर के किनारे पर से हमें डुबो रहता है यानि हमारे उपर वो गिरता रहता है